हाई फ्रेंस वेल्कम बैक तो मैं यूट्यूब चैनल तो देखे आज हम बनाएंगे पांसे छी नंबर के लड़ो गोपाल की ड्रेस जो कि मैंने तीन कलर से बनाई है वाइक ब्लू और यलो बहुत ही खुबसूरासी डिजाइन है यह देखे बहुत ही प्यारी सी डिजाइन ह सब्सक्राइब कृट्व बनाएं चोली मुनाई हूए उलधरो न चैनल के आप स्लिप स्टिश करते ही स्टार्ट करसे तो प्रेंगे हिसी तो सामने से प्रेंगे में स्टार्ट करें लिए एक सब्सेट मिया जाएंगे दो डबल कुछिया करेंगे सब 34 में दो डबल कुछिया और करीगे है उसी तरीके से सभी 25 इस डोड़ कुछिया पर से ओर आवा य lump को एम पीद कर लेगे इशके तो आव थी तो कि फर्स चैन स्टेच में इसको जोइन के और अब हम यहां से दूसरा कलर इसमें एड करेंगे जो है हमारे पास यलो कलर कि पहले तो इसे एक हम चैन बना लेंगे जोइन करने के लिए ठीक है अब कि एक तो तीन की चैन बनाई तक से इसको थोड़े सा खेज देंगे और तीन की चैन बनाने के बात कि धागा लेंगे और जहां से आपने तीन की चैन बनाई है वहीं पर एक डबल क्रूसिया कर देंगे एक दो ठीक है ताइट से किस देंगे और अब देखें यहां से हम धागा लेंगे और यह जो होल है यहीं पर तीन की चैन और दो डबल क्रूसिया के बीच मैंसे एक तो तीन चार पांच और एक छे ठीक है छे बार हमने इस मैंसे लोग निकाले अब देखें धागा लेंगे और दो दो फंदे करते हुए हम सब को निकालेंगे देखें एक तो तीन चार पांच यह छे लास्ट कर ठीक है अब यहां से फिर से इसको इस तरीक से टर्ण करेंगे यह सीधा है इधर ले कराएंगे अब देखेंगे धागा लेंगे यहां पर जहां से हमने पहले लूप लिये थे साथ बार लेंगे एक दो तीन चार पांच छे और एक साथ ठीक है थोड़ा धीला हो रहा है कि इस देते हैं कि अब देखेंगे एक कि दो कि तीन कि चार कि पांच कि छे साथ अब देखेंगे एक हमारे पास लास्ट का और एक इसका और एक नौ कि नौ लूप हमें गाले साथ वस हमें साथ का लूप लिया और आठ पार में हमने इसको कंप्लेट कर दिया है तो इस तरीके से हमारे पास एक लीफ का पैटन बनके कंप्लेट हो जाएगा ठीक है अब यहीं से चैने स्टेच को काउंट करें एक तो तीन चार पांक छे छटे चैने स्टिच में हम इसको स्लिप स्टिच कर देंगे और आप अपने हिसाब देख लीजिए अगर आप को यहां पर यह लूज लबता है तो आप एक चैने स्टिच और आगे कर सकते हैं जाएगा ठीक है अब यहां से एक दो तीन तीन कीचेन वापस इसी जगह पर एक डबल दूजिया फिर से देखे धागा लेंगे यहीं से थोड़ा चाइस को खींच के रखेंगे थागा लिया एक दो तीन चार पांच ठीक है यहीं देखे धोग एक बार नेकाला दोग एक बार नेकालेंगे तीन चार पांच और एक यह लास्ट का ठीक है आप देखें फिर से गुहमा के उल्टी साइड में लाएंगे धागा लिया एक दो तीन धागा चार पांच छे साथ साथ वार हमने पफ लिया और अग इसको हम आठ वार में निकालेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ और यह लास्ट का आठ ठीक है फिर से सीधा कर लेंगे एक दो तीन चार पांच छे और एक साथ साथ में चैने स्टिच में जोइन करेंगे एक तो तीन चार पांच छे साथ इसलिप स्टिच कर देंगे एक दो तीन की चैन इस तरह से यह हमारा लीप का पैटन बनके कंप्लीट हो जाएगा तो पूरे पर हम कंप्लीट कर लेते हैं राउंड कंप्लीट कर लेते हैं पूरा सी तरीका से बनाते हुए अब देखिये राउंड कंप्लीट हो गया जोइन कर देए एक चैन हमारे पास और एक्स्ट्र है तो हम क्या करेंगे आगे एक चैन और ले लेंगे क्योंकि आगे हम वाक्तु कर नहीं सकते हैं तो इसको यहीं पर हम छोड़ देंगे ऐसे ही तो यह हमारा राउंड अब तीन की चैन लेंगे एक तो तीन ठीक अब देखिए तीन की चैन लेने के बाद में जहां से हमने बनाना स्टार्ट किया था डिजाइन को उसी चैन स्टिच में से हम एक डवल क्रोशिया करेंगे हेल स्टिक है यह वा हम अब देखिए पीछे आजएंगे यहां पर प्रते है एक ते की चैन एक डवल कुछीअ और एक आरे रावड बन खूसिया करेंगे दो वी सरीी 2 तीन हो गए अब द दीन की47 में आएंगे तो हम दो दबल कूसिया करेंगे तो घिरा बडा करेंगे यह यहां पर ठीक है फिर से तीन डबल क्रोशिया तीन चैन स्टिच में एक दो कि अब फोर्थ में जाएंगे तो दो डबल क्रोशिया करेंगे कर लेंगे नच्राइbe sma यह एक सेंग प्लेस पर दूसरा शी तरह से तीन डबल क्रोशिया तीन चैन स्टिच में एक चैन स्टिच में दो डबल कुर्शिया करने हैं और टेकिरन कॉ अफिसे नेक्स आउल स्टार्ट करेंगे एक तीन की चैन नेक्स्ट में जाएंगे एक डबल कुशिया करेंगे नेक्स्ट में जाएंगे तो फिर तीन तो प्रोटल हमारे पास चार डबल कुशिया होगी एक तीन की चैन तीन डबल कुशिया ठीक है एक और करेंगे तो हमारे पास एक तो तीन चार पांच पांस डबल कुशिया हो जाएंगी तीन की चैन को मिलाने के बाद में ठीक है छटे नेक्स्ट में दू नेक्स्ट तीन कि कह नेक्स्ट है चार नेक्समें पांच है और अब भी नेक्स्ट में दो डपरकु है है एक सेंधेश पर तो सब्वेसदी segment ये सब्यस्रा ये सेंट पर फे एसानिय है दोव्य गह ओहाि है अगर इस सितरा रउनyon को कब्लेट कर तो पांच ना बनाकर चार बना दी जए और पांचवी चैनल स्टिच में दोट कर दीजीए ठीक है तो उसे हमारा घेरा इकतम पाफेक्ट बन कर आजाएगा तो फैसे देखिए मैं फैसे तूटल एक दो तीन चार राउंड कंप्लेट किया है ठीक है और देखिए जो मेरा और नेक्स्ट राउंड में मैंने जिस तरीके से बढ़ा है अब वो मैं आपको बता रहे हूं आदि कि अपनी अपने हाद के उपर डिपेंड करता है किसी का हट दीला चलता है किसी का टाइट चलता है तो जब भी आप घहरा बनाएं तो अपनी हिसाब से बनाईएगा एक दो दो तीन चार और नेच्ट है कि एक दो थीन चार पात छी साथ सार्थ में सट चन स्टी चोल में-च test में-च यह-ब च तरीच भी नेच्ट इन चार पात-छी साथ सुर जीन स्टिघ मैं एक 20 नो इस नो दियुक्भी 10 चानवी सेब्सक्राइब 10 चैनव चना ही, इस तरह मैंने दो डबल कुषिया किया, इस तरह मैंने एक, तू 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 तीन चार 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 राउन होगा, इसमें प्रसे सेम्स डिजाइन पड़ेगा, लेकिन हम लगा कलर हमा चेंज कर देंगे, जो होगा हमारा ब्लु जॉइन करेंगे जॉइन करेंगे और अब हम यहां से तीन की चैन दे लेंगे ठीक है फैटन हमारा सेम रहेगा जो हमने उपर बनाया है एक तो तीन जहां से तीन की चैन बनाई है हम वहीं से एक डबल क्रूसिया और कर देंगे अगर हम इसको टाइट करेंगे तो हमारा एक दम लेवल में आजाएगा ठीक है अब देखें डबल क्रूसिया बनाने के बाद में हम धागा लेंगे यह हमारे पास इसके बीच में एक होल बन जाएगा इस होल में हमें लूप बनाना देगे एक इसको हम थोड़ा सा लंबा खीचेंगे एक दो पीन चार पांच ठीक है अब देखें दो दो करके निकालेंगे एक दो तीन चार पांच रे छे ठीक है छेवा निकाल दिया पलेट लेंगे उल्टी तरफ आ जाएगे धागा लिया थोड़ा सा हम इसको लंबा करेंगे एक दो वापस इसी जगे से लूप बनेंगे तीन चार पांच छे साथ बार लूप लिया अब हम इसको आठ बार निकालेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ और एक आठ यह हमारा लास्ट का है हमें इसको आठ वेवानने कर दिया ठीक है फिर से हम इसको थोड़ा से स्टेच कर देंगे दोनों कलर को और अब हम अपने ड्रेस को टर्न कर लेंगे यानिकी सीधी तरफ आज हैंगे अब देगे यहां से काउंट करेंगे एक दो तीन चार पांच छे छटे चैन स्टिच माएंगे और इसको स्लिप स्टिच कर देंगे इस तरह से है 5-3 2-3 3 की चैन है उद्त जहां से हमने टीन की चैन बनाई है इसी जगह पर हम एक दबल क्रेसिया और करेंगे की चैनह थोड़ा नम्मा करेंगे और ज film और कि अधिक जुआर् था स्टिच कर दिबल क्षिया के बीच में जो हूल है इसमें हम पफ बनेंगे एक दो तीन चार पांच ठीक है एक दो तीन चार पांच ठीक है साथ बार निखाल दिया टर्न कर लेंगे यहीं से थोड़ असा बड़ा करेंगे धागा लेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ बार लूब लिया आठ बार निकालेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ ये आठ फिर से सीधी साइद में टंड कर लेंगे ड्रेस को फिर इसको एक दो तीन चार पांच छे छटी चैनल स्टिचों लाकर जोइन कर देंगे इस तरह से यह हमारा पैटर बन कर आ जाएगा तो मैं राउंड कउमप्लीट कर लेती हूँ और उसके बाद मैं फिर से जह तरह इसे तरीका से चार राउंट कंप्लिट के है एक तो तीन चार उसी तरीके से हम आगे चार रार नंग कंप्लिट करेंगे और अपने हिसाब से डबल क्रोजिया इंक्रीज करते हो जाएंगे ठीक है तो मैं इसको प्रशुआ कर लेती हुआ है कम्प्लीट और सेम दिखे मैंने हमारी हो चुकी है complete और देखिए जो डिजाइन मैंने स्टार्टिंग में दिया यहां पर यह लो कलर में है और सेम हमने लास्ट मैं यह लो कलर में ठीक है अगर आपको इसे घीरा बड़ा करना है तो आप चार राउंड करिए उसके बाद मैं फिर से एक डिजाइन बना दीजि और यह हमारी पांच से छे नंबर के लड़ू वपल की ड्रेस है जो हो चुकी है complete और देखिए मैं इसका डायमेटर आपको बता देखिए कि कितना है यह देखिए हम इसको सीधा रखेंगे तो देखिए 11 इंच का 11 इंच का इसका पूरा घेरा है अगर आप इसको और भी बड़ा करना चाहते है तो आप इसमें चार राउंड और कंप्लीट करिए और सेम यह वाले डिजाइन आप किसी भी फलर में डाल दीजिए ठीक है तो अगर आपको